हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम ज्योति है और मेरे चैनल Glam With Jyoti में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसान तरीके से बनाने जा रहे हैं बटर पनीर। तो आइए शुरू करते हैं बटर पनीर बनाना। तो हमने यहाँ पे दो चम्मच ऑयल लिया है और उसमें हमने कुछ साबुत मसाले डाले हैं और हमने यहाँ पे आधा चम्मच जीरा, थोड़ी सी अदरक, यहाँ पे लहसुन, इसे हम कुछ सेकंड फ्राई कर लेंगे। उसके बाद में हमने यहाँ पे जो है तीन मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं, उन्हें हमने जो है बारीक चॉप कर लिया है और उन्हें अब हम एक मिनट तक भून लेंगे। उसके बाद में हमने यहाँ पे जो है चार जो है टमाटर लिया है, उसे भी मैंने काट लिया है, उसे भी हमने जो है यहाँ पे डाला है और थोड़े से हमने काजू लिए हैं। और अब हम जो है मीडियम आंच पे इन्हें 10 मिनट ढक के जो है सॉफ्ट होने तक इन्हें पका लेंगे। और फ्रेंड्स, अगर आपने मुझे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप मुझे जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ आप एक लाइक भी कर दीजिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा जो है टमाटर प्याज जो है सॉफ्ट हो गया है और अब हम इसे ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद हम इसे एक मिक्सी जार में जो है इसकी जो है ग्रेवी बना लेंगे। और फ्रेंड्स, आज हम इस सब्ज़ी को बहुत ही कम मसालों में बना के तैयार करेंगे। तो हमारी यहाँ पे जो है ग्रेवी बन गई है और अब हमने यहाँ पे सेम कढ़ाई लिया है, उसमें हमने दो चम्मच घी डाला है। हमने यहाँ पे आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच जो है हमने यहाँ पे धनिया पाउडर और एक चम्मच हमने यहाँ पे जो है कश्मीरी लाल मिर्च ली है। ये मिर्च जो है फ्रेंड्स वो तीखी नहीं होती है, बट इसमें कलर बहुत अच्छा आता है। फिर हमने इसमें जो है ग्रेवी डाल और अब हम मसाले को पाँच मिनट ढक के इसे जो है पका लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे पाँच मिनट हो गया है और हमारा मसाला पक गया है। इसमें से ऑयल भी जो है ना वो सेपरेट हो गया है। और अब हमने यहाँ पे जो है 200 ग्राम पनीर लिया है। अब हम इसी आ, मसाले में मैंने पनीर को डाल के अच्छे से जो है मिक्स कर दिया है। और अब हमने यहाँ पे एक कप जो है पानी डाल दिया है और इसे हम अच्छे से मसाले में मिक्स कर लेंगे। उसके बाद में हमने यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है और हमने यहाँ पे दो जो है छोटी चम्मच जो है चीनी डाल दिया है। इससे हमारा बटर पनीर जो है बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और अब हम इसे पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पे जो है ढक के पकने देंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे पाँच मिनट हो गए हैं और हमारा लाजवाब पनीर बनके तैयार हो गया है। और अब हमने लास्ट में थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल दी है, इससे हमारे पनीर का टेस्ट और बढ़ जाएगा। तो फ्रेंड्स, हमारा जो है बटर पनीर बन के तैयार हो गया बहुत ही सिंपल तरीके से और अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। और अगर आपने हमें अभी तक लाइक से सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर दीजिए।